असलाव अलेकुम दोस्तों आप देख रहे हैं यूटूब चनले तंदूर और फ्राई किजन और मैं सिफ कादिर दोस्तों आज आपके लिए लेकर आया हम और एक रिसीपी आज के रिसीपी में हम बनाएंगे क्लाइंबिंग फिस फ्राई जो यहाँ दोस्तों ऐसे मच्छी तो सबको खाना पसंद है और बहुती स्वादिश होता है लेकिन कुछ पीस ऐसे होते हैं जिसमें स्वादिश के साथ बहुती हिल्थी होता है तो जी यहाँ दोस्तों आज का इस रेसीपी बनाएंगे हम स्वादिश्ट से बरा हुआ क्लाइबिंग फीस प्राइब तो दोस्तों हमारा वीडियो आपको कैसे लगा कोमेंट करके जरू बताएगा अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे दोस्तों में जरूर सेर केजिएगा और हमारा चनल तंदूर और फ्राइब किचिन को लाइक और सब्सक्राइब जरूर किजिएगा यह देखिए दोस्तों हमने बिल्कुल फ्रेस मच्छी लिया है और यह इतने आसानी से मार्केट में नहीं मिलता है अगर आपको कहीं मिल जाए तो इस मच्छी का स्वाद जरूर लिजिएग इस मच्छी खाने में जितना स्वादिष्ट होता है इसे साप करना उतना आसान नहीं है बहुती फिसलन भरी मच्छी होती है और बहुती केरफुली से इसे कट करना पड़ता है और यह देखिए हमने इस सारे मच्छी को अच्छी तरीके से साप कर लिया है बिल्कुल बढ़िया से इसे साप करना पड़ता है और इसके लिए कुछ खास मसाला ले लेते हैं चलिए सबसे पहले कुछ मसालों को हम ग्राइंड करेंगे पीश लेंगे और इसके लिए हमने लिया है वान एंड हाप टेवल स्पून राई दाना मॉस्टाड शीट और तीन रेड चिली ड्राई जिसे हमने वान फोर्थ कॉप वाटर में वार्म वाटर में सोक कर रखा है भीगा रखा है और दस से बारा कली गारलिक के तो चलिए एक मिक्सर जार लेते हैं और राई दाना गारलिक और ये सूखी हुई लाल मिर्च जिसे हमने गुन-गुने पानी में भीगा कर रखा है इसे डाल लेते हैं और इसको थोड़ा सा पानी डाल कर हम इसे गुमा लेते हैं मिक मसाला बिल्कुल रेडी नहीं हुआ है इस सारे पानी हम इसमें डाल देंगे हमने इसमें बनी युज़ करीा है और इसे एक बड़ियासा स्मूध सा पैश्ट बना कर त्यार कर लेंगे दिख ella है इसे एक बोल में निकाल लेते हैं और इसके साथ कुछ ड्राइ मसाले लेते हैं नमक स्वादानुसार 1 T.पून हल्दी पौडर 1 तून लाल मिर्च पौडर 1 तून और एक लमण जूस अवर ये रहा मच्छी और इस मच्छी के साथ हम ड्राइ मसाले को मिक्स करेंगे नमक हल्दी और हमना यहां पे देगी मिर्च पाॉडर यूज किया है जिससे तीखापन कम होता है और कलर बहुत ही अच्छा आता है लेमन जूज डालेंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इसके बाद हमना जो रखा है पेस्ट बना कर इसे इसी में डाल देंगे और अच्छी तरीके से मिक्स करके चार से पांच मिनिट तक इसे इसी तरह छोड़ देंगे ताकि इसके अंदर मसाला अच्छी तरीके से अबजब हो सके एक तवब ठालेंगे क्यास पे और हम यहाँ पे मस्टर्ड ओयल यूज़ करेंगे करीबन वन एंड हाप टेबल स्पून मस्टर्ड ओयल डालेंगे और लो टो मीडियम हीट पर तौवब को गरम करेंगे और एक एक मच्छी हम डाल देंगे फ्राई होने के लिए तो ऐसे फ्राई होने देते हैं करीबन आठ से दस मिट हो चुके हैं इसे हमने दो से तीन बार स्लो फ्लेम में घुमा घुमा कर फ्राई कर लिया है बिल्कुल गोल्डन कलर हो गया है आप इस मच्छी को हम निकाल लेंगे और सारे मच्छी को इसी तरह हम फ्राई कर लेंगे बिल्कुल गर्मा गर्म फिस फ्राई हमारा बनकर तयार है स्वर्व होने के लिए इसके उपर थोड़ा सा गार्निश कर लेंगे ओनियन ड्रिंग्स का आप चाहे तो इसके उपर कुछ भी गार्निश कर सकते हैं और ये लिजिए दोस्तो स्वाद से भरा स्वादिष्ट फिस फ्राई हमारा स्वर्व होने के लिए बिल्कुल तयार है तो दोस्तो आप भी अपने घर पर इसी तरह फिस फ्राई बनाईए और अपना अनुभाव हमारे साथ सेर कीजिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जब तक के लिए अल्ला अपीश